कुछ जादा ही अच्छी लड़कियां बुरी लड़कियों को पागल कर देती है तीचर को मिया की क्लास में एक नई स्टूडेंट को मिलाते हुए खुशी हो रही है लेकिन मिया नई लड़की को एक टार्गेट की तरह देखती है उसने पहले से ही पूरे स्कूल की साथ प्रैंक कर लिया है ये स्मार्टी पान अगली है इस बेचारी को पता भी नहीं है कि वो कितनी मुसीबत में है जब तक वो भाग सकती है उसे भाग जाना चाहिए दिन भर के क्लास के बाद अपने डॉम रूम में आराम करना अच्छा लगता है अरे नई लड़की मिया के कमरे में है वो बहुत प्रैंडली है ये कितना बुरा है मिया अभी उसे एक सबत सिखाएगी सिमाई लगाना ज़िरूरी है मिया कभी नहीं भूली कितने साल पहले कैसे उस लड़की काईली ने उसके हिलोने चुराए थे जब तक कमरे में कोई नहीं है मिया अपने अगले प्रैंग के बारे में सोच रही है हमारे पास यहां क्या है समझ गए नए लड़की का मेकप बाग एक चट की काली मेट्च धोड़े गर्मे के लिए ओ, ऐसा लग रहा है मिया ने अपनी ही दवाई का स्वाद चक लिया नौकाउट एक, दो, तीन और मिया वापेस आगई लेकिन बहुत ज़्यादा चीकते हुए काली उसे एक टिशू देती है और मिया ऐसा नाटक कर रही है कि जैसे काली का टेबल एक कच्रे का डबा हो टिशर परिशान है और मिया को नौर्स के पास भीज देती है नौर्स के ओफिस में जाना मिया को बहतर में हैसूस करवाएगा बस एक शौट ओ-ओ, मिया के सबसे बड़ी डर है गंजा होना और शौट लगवाना उसे चलने में बहुत दर्द हो रहा है या बैटने में वो किस अब काली कहा है मिया को एक नए प्लान की जरुवत है एक स्नीक्य प्लान उसे एक बदले की जरुवत है काईली ने टूटे होए ग्लास पर ध्यान लगा कर अपनी चुटियां बिताए है तो उसकी कुर्सी पर लगी फिंस ने उसे उसकी इंडोनेशा की शानदार से लियाद दिला दी मिया को बहुत गुस्ता आ रहा है उसे भी ध्यान लगाने की कुशिश करनी चाहिए मिया अपने बॉइफरिंट के साथ काफी ज़ाधा ध्यान लगा रहे है काईली अपना हूंबर के स्तरह नहीं कर सकती बस सुनी जाओ काईली हाँ? आग! उसकी नोटबुक पर मूंबर पी गिर गए मिया काईली के सोडा से आग बुझा देती है जब तक काईली अपने सपनों में यूनिकॉर्ण के साथ खेल रही है उसके खराटे मिया को सोने नहीं देंगी उठो तुम्हें ज़़ी निकल जाना चाहिए तांकि तुम्हें देर नहीं हो वो ऐसा नहीं सोचा था रुको वो इतना भी बुरा नहीं है कम से कम वो देया आलू है मैं अपने कमरे में भापस जा रही हूँ थोड़े चिप्स के मज़े लेने के लिए काईली सुबा जवदी चलती कहीं जा रही है और मिया गरवर करने के लिए बस नहीं वक्का इंतजार करे है जुक्तो को फर्ष पर जपकाना उसका मनफ़संद प्रांक है लेकिन काईली ने आज आरामदाइक स्थी को इस पहनने का सोचा प्रांक पूरी दरह से अरसफल हो गया मिया गुस्से में है हमाज एक टेस्ट ले रहे हैं और हमारे पास उसे करने के लिए सिर्फ आदा घंटा है बच्चे परेशान है जब तक मिया कोई जानकारी याद करने की कोशिश कर रहे है काईली का काम लगबग पूरा हो चुका है और वो उसकी पैंसल को लेकर टोनी की मदद कर रहे है ओ बढ़िया काम टोनी उसने टेस्ट के अदला बदली कर दी है अब काईली के पैंसल टोट गए और मिया यही है लेकिन अब मिया के पास टोनी का टेस्ट है काईली को कोई अंदाजा नहीं है कि क्या चल रहा है लेकिन उससे काम करते रहना होगा वक खतम हो गया है टेस्ट खतम हो गया है स्टूडन्स अपने पीपर वापस देते है डीजे टेस्ट को ग्रेट देते है और उन्हें वापस दे देते है तोने को पहली बार भी मिला है वो कितना खुश है कारली को हमेशा की तरह एपलेस मिला है और मिया को एक एफ मिला है वो गुस्ते में है ये कैसे हुआ ये क्लास का सबसे खराब ब्रेड है मिया इंस्टेग्राम के लिए नई सेर्फीज ले रहे है कोई दरवाजी पर है उसे किसी के भी आने के उम्मीद नहीं थी ओ, ये काईली के लिए एक पैकेज है ये दल्चास है अंदर क्या है कसेट करने वाली लेगिंग्स मिया ने अपनी खुच की थोड़ी कला जोड़ने का सोचा वो अभी भी उस टेस्ट में अचफल होनी की वज़े से गुस्से में है काईली अभी वापस आई है और मिया उसे वो पाकेज देती है जिसका उसे इंतिजार था मिया की हसी चूटने वाली है काईली बहुत खुश है छेट वाली लेगिंग्स कितनी बढ़िया है मैं किस्मत वाली हूँ कपड़े दोने की दिन तक काईली के पास एक टन कपड़े होते है जिने दोने की जरुवत होती है लेकिन उसके पास डिटोर्जिन खतम हो गया है ऐसा लगता है कि इसे लिए उसने अपने कमरे में छिपा कर रखा हुआ है ये रही मिया वो उसके साथ प्रांक करने का तरीका सोच रही है वो सफीब वालो के साथ लाल तॉलिया डाल सकती है ये मजीदार है मिया कम से कम अपने एप को डी में बिदलना चाहती है लेकिन फिर वो काईली को सफीब कपड़े पहने बिखती है क्या? कैसे? ये साधारन है मार्ट येर वाच्च कल मिया ने टोकरिया मिलाई थी आह बुरे किसमर मिया काईली को कुछ खास गमी कैंडीज दे रहे है टोनी भी खाकर देखना चाहता है टीचर को भी कैंडीज पतंद है यहां सबके ले काफी है उफ! उन कैंडीज में मिर्च है टोनी अपने मुह में लगी आख को बुजाने की कोशिश कर रहा है काईली को यह पसंद है टीचर को बस महसूस होना शुरू हुआ है उफ! उन्हें इसकी उम्मेद नहीं थी काईली अपने सिगनेटर कपकेक्स बना रही है उसने पहले से यावन में टाइमर सेट कर दिया है और मिया गर्मी बढ़ाने का फैसला करती है कपकेक जल गए ऐसा पहले कभी नहीं हुआ उसे अब क्या करना चाहिए वो सिर्फ मिया के लिए कुछ अच्छा करना चाहती है और उसे कपकेक के साथ चौकाना चाहती है ताकि वो आखिर में दोस्त बन सके मिया ने अपना ही सर्प्राइज बर्बाद कर दिया मिया बहुत भारी वजन के साथ कसरत कर रहे है यह डराने वाला है काईली सिफ मिया को अपने छोटे दोस्ते मिलवाना चाहती है क्या यह प्यारा नहीं है ऐसा लग रहा है कि मिया को चुहूं से डर लगता है वो बड़े पंजे उसे डरा रही है और उसकी खौफनाक आखें वो उसे खाना चाहता है मिया धबरा रही है काईली को कोई अंदाजा नहीं है कि वो किस से डर रही है मिया कायली का लॉकर बर बात करके बदला लेना चाहती है सबसे पहले एक आम ले क्योंकि कायली को वो बहुत पसंद है और वो लॉकर पर साइन करेगी थाके कायली गरबर ना कर दे लेकिन मिया वो थी जिसमें गरबर कर दी ये कायली का लॉकर नहीं है ये किसका है? तोनी वो चौक गया ये किसने किया है? मिया उसे बताती है कि उसने सब कुछ देखा है वो काईली थी तोनी बहुत गुस्से में है काईली टिक टोक के लिए एक मसेदार वीडियो शूट करने वाले है ये बहुत बढ़िया होने वाला है काईली को मूज याद नहीं आ रही है ओ, ये रही मिया वो मदद करेगी वो टिक टोक पर मशूर है और वो एक अच्छी वीडियो बनाना जानती है एक, दो, तीन, चलो वाह, वो बढ़िया काम कर रही है ये वीडियो इंटरनेट पर धहमाल मचा देगी शानदार शायद मिया इतनी भी बुरी नहीं है लड़ाई खत्म हो गई है अब मिया और काईली हमेशा के लिए सबसे अच्छी दोस बन गए है प्रिंसिपल अभी अभी एक नए स्टूरेंट को लाए है एक और वाह वो कितना प्यारा है यहाँ गर्मी बढ़ रही है मिया पिगल रही है क्या काईली को भी वो पसंद है लेकिन उनों ने अभी अभी दोस्ती की है आप हमारी नई वीडियो के बारे में क्या सोचते हैं क्या आपके पास अपनी क्लास में नई स्टूजिंट्स के आने के बारे में कोई मजीदार कहानिया है नीचे कॉमेंट करें और हम किसी दूसरे एपिसोड में सबसे अच्छे वाली को इस्तिमाल कर सकते हैं वीडियो को लाइक करें चानल को सबस्क्राइब करें